नमस्ते साथियों, सौ दिवसीय रीडिंग कैंपेन हेतु जो दिशा निर्देश है, साथ ही निर्देशिका है, इस बारे में बहुत संक्षेप में इस वीडियो में जानेंगे। जैसा कि आप यहाँ पर राज्य शिक्षा केंद्र का यह दिशा निर्देश देख रहे हैं और यह दो पृष्ठों में है। साथ ही हम देखेंगे सौ दिवसीय रीडिंग कैंपेन हेतु निर्देशिका यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये है कुल चार पृष्ठों में। इसके पश्चात बाल वाटिका व कक्षा एक व दो की गतिविधियां जो दी गई हैं, ये यहाँ पर आप देख रहे हैं कुल चार पृष्ठों में। इसी तरह से आप यहाँ पर देखेंगे तो ये कक्षा तीन से पाँच के लिए गतिविधियाँ पाँच से सात पृष्ठ में दी गई हैं और हम कक्षा छः से आठ की गतिविधियां देखेंगे यहाँ पर पृष्ठ क्रमांक आठ से ग्यारह तक। तो साथियों, ये बहुत ही विस्तृत दिशा निर्देश है। इसके मुख्य मुख्य बातों को हम इस वीडियो के माध्यम से प्रारंभ करते हैं। तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो साथियों, आप यहाँ पर देख रहे हैं सौ दिवसीय रीडिंग कैंपेन हेतु निर्देशिका, और यह निर्देशिका जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, ठीक है। और यो रीडिंग कैंपेन है, ये January 2022 से April 2022 कुल 14 सप्ताहों के लिए होगा और इसके बारे में विस्तृत दिशा निर्देश दिए गए हैं। आइए मुख्य बिंदुओं का अवलोकन करते हैं। जैसा कि इस स्लाइड में आप देख पा रहे हैं, School शिक्षा और साक्षरता विभाग ने 5 जुलाई 2021 को निपुण भारत नाम से मूलभूत साक्षरता और संख्यात्मकता के लिए एक राष्ट्रीय मिशन शुरू किया है, ठीक है। और इस स्लाइड में देखिएगा मिशन का क्या उद्देश्य है। तो साथियों, मिशन का उद्देश्य है तीन वर्ष की आयु से लेकर के नौ वर्ष की आयु के बच्चों की सीखने की जरूरतों को पूरा करना, ये उद्देश्य है मिशन का। देखिए, बच्चों को पढ़ना आना चाहिए, वे लिख सके, संख्यात्मक योग्यता बच्चों में है, ये उद्देश्य है मिशन के। और हम आगे देखते हैं, समझ के साथ पढ़ने लिखने और गणित की बुनियादी कार्यों को करने में सक्षम होने के बुनियादी मूलभूत कौशल को प्राप्त नहीं करने से बच्चों को कक्षा तीन से आगे के पाठ्यक्रम की जटिलताओं के लिए तैयार नहीं किया जाता है। साथियों, जब प्रारंभ में ही विद्यार्थियों को मूलभूत दक्षताएं प्राप्त नहीं होती हैं, मूलभूत कौशल प्राप्त नहीं होते हैं, जैसे संख्यात्मक योग्यता यानी संख्या पहचान, संख्याओं को पहचानना, गणना करना, ठीक है, इसी तरह से जो दी गई सामग्री को पढ़ना या लेखन, तो इनके अभाव में फिर कक्षा तीन के बाद का जो सिलेबस उसको करने में काफ़ी कठिनाई अनुभव करते हैं। इस स्लाइड में देखिएगा, प्रारंभिक शिक्षा के महत्व को स्वीकार करते हुए राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 इस बात पर जोर देती है कि प्राथमिक विद्यालयों आधारभूत साक्षरता और संख्यात्मकता हासिल करना उच्चतम प्राथमिकता देनी चाहिए। तो देखिए, प्राथमिक जो विद्यालय है, इनमें जो विद्यार्थी हैं, इनमें आधारभूत साक्षरता यानी वही बच्चों में संख्यात्मक योग्यता, पढ़ने और लिखने की कौशल, ठीक है, इनको हासिल करना सबसे पहली प्राथमिकता होनी चाहिए।
इस स्लाइड में देखिएगा अभियान का हिस्सा कौन होंगे, तो देखिएगा लक्षित बाल समूह वाटिका से कक्षा आठ तक में पढ़ने वाले बच्चे इस अभियान का हिस्सा होंगे। साथियों समूह बाल वाटिका से आशय कक्षा एक और दो के विद्यार्थियों से है, अर्थात कक्षा एक से लेकर के कक्षा आठ के विद्यार्थी इस अभियान का हिस्सा होंगे। उन्हें आगे तीन समूहों में कक्षावार वर्गीकृत किया जाएगा। ग्रुप में एक में रहेंगे बाल वाटिका से ग्रेड दो अर्थात कक्षा दो तक के विद्यार्थी इसमें रहेंगे। आंगनबाड़ी के बच्चे भी इसमें सम्मिलित होंगे, ठीक है, अर्थात जो आंगनबाड़ी में बच्चे जाते हैं उनको भी शामिल किया गया है। तो बाल वाटिका से ग्रेड दो तक यानी कक्षा दो तक, फिर ग्रुप दो में रहेंगे ग्रेड तीन अर्थात कक्षा तीन से कक्षा पाँच यानी ग्रेड पाँच तक, और जो ग्रुप तीन होगा उसमें ग्रेड छः अर्थात कक्षा छः से ग्रेड आठ तक यानी कक्षा आठ तक। तो ये समूह होंगे विद्यार्थियों के कक्षावार, ठीक है। और आगे देखिएगा अभियान की अवधि, और जैसा कि हमने प्रारंभ में ही बता दिया कि अभियान की जो अवधि है वो सौ दिनों की होगी और यह January 2022 से April 2022 तक के लिए है, ठीक है। और आगे देखिएगा अभियान के लिए जो रणनीति बनाई गई है, रणनीति बताई गई है, उसके बारे में बहुत ही संक्षेप में हम जान लेते हैं। पठन अभियान का उद्देश्य बच्चों, शिक्षकों, अभिभावकों, समुदाय, शैक्षिक प्रशासकों आदि सहित राष्ट्रीय और राज्य स्तर पर सभी हितधारकों की भागीदारी इसमें है। ये रणनीति बनाई गई है या हमको रणनीति तैयार करना है अपने स्थानीय स्तर पर। और आगे देखिएगा यह सौ दिवसीय अभियान चौदह सप्ताह तक जारी रहेगा और प्रति सप्ताह प्रति समूह एक गतिविधि होगी जिसमें पढ़ने को मनोरंजक बनाने और पढ़ने की खुशी के साथ आजीवन जुड़ाव रखने पर ध्यान देने के उद्देश्य से तैयार किया गया है। इस स्लाइड में देखिएगा इस अभियान द्वारा प्राप्त किए जाने वाले विकासात्मक लक्ष्य यानी सीखने के परिणाम भी गतिविधि कैलेंडर में दिए गए हैं। बच्चों का साप्ताहिक कैलेंडर कक्षावार तैयार किया गया है जिसे बच्चे को शिक्षकों, माता-पिता, साथियों, भाई-बहनों या परिवार के अन्य सदस्यों की सहायता से करना चाहिए। और आगे देखिएगा साथियों, यहाँ पर अभियान को प्रभावी बनाने के लिए प्रति सप्ताह केवल एक गतिविधि होगी ताकि बच्चे दिए गए सप्ताह में गतिविधि को दोहरा सकें और अंततः साथियों और भाई बहनों के साथ इसे स्वतंत्र रूप से समझने और संचालित करने में सक्षम हो सके। डिजाइन की गई गतिविधियों को सरल और मनोरंजक रखा गया है और इन्हें घर पर उपलब्ध सामग्री अर्थात संसाधनों के साथ आसानी से संचालित किया जा सकता है। तो साथियों ये कुछ महत्वपूर्ण बिंदु थे दिशा निर्देश के। यदि आप जो हंड्रेड दिवसीय रीडिंग कैंपेन के संबंध जानकारी है इसको पूरा पढ़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिशा निर्देश की पूरी लिंक दी गई है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं, उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं और उसका अध्ययन कर सकते हैं। आशा करता हूं आज की यह जानकारी आपको काफ़ी उपयोगी और महत्वपूर्ण लगी होगी। मिलेंगे अगले कालखंड में किसी नए प्रकरण नई जानकारी को लेकर। तब तक के लिए Jai Hind.